एक बहुत बड़ा दुर्योग बनने जा रहा है, जो कि दुर्योगों में प्रथम श्रेणी में आता है। ऐसा दुर्योग जो मेष से लेके मीन राशि तक के सभी लोगों के ऊपर दुष्प्रभाव डालने वाला है और यह दुर्योग गोचर के प्रभाव से बन रहा है। जैसे कि हमारे जन्म कुंडली में अलग-अलग ग्रह स्थितियों के अनु-, अनुसार अलग-अलग योग बनते हैं, कुछ शुभ योग तो कुछ दुर्योग। तो कुछ राजयोग जो होते हैं वो हमें शुभ फल देते हैं और जो दुर्योग होते हैं, अशुभ योग होते हैं, वो हमारे जीवन में समस्याएं लाते हैं। तो ऐसे ही 6 जुलाई से एक दुर्योग का निर्माण होने जा रहा है। ये दुर्योग 6 जुलाई को एक बज के दोपहर को एक बज के सैंतीस मिनट से चालू हो जाएगा और ये 8 तारीख को, 8 जुलाई को दो बज के सत्तावन मिनट, लगभग 3 बजे तक ये दुर्योग रहने वाला है। तो ये समय होगा जिस समय मेष से लेके मीन राशि सभी लोगों के लिए सावधान रहने की ज़रूरत है। और ये दुर्योग प्रभाव ज़्यादातर उन लोगों पर डालेगा जो नशा करते हैं, क्योंकि इस दुर्योग का प्रभाव उनके ऊपर सबसे ज़्यादा होगा जो नशा करते हैं। परंतु हर एक व्यक्ति के ऊपर इसलिए होगा क्योंकि ये दुर्योग आपको मानसिक टेंशन में डाल सकता है, आपके मन में बेचैनी पैदा हो सकती है। जब हमारा मन स्थिर नहीं होता है तो हर एक काम को हम अच्छे ढंग से नहीं कर पाते हैं, कोई भी काम अच्छे ढंग से नहीं हो पाता है, क्योंकि हर एक काम को करते समय सही निर्णय लेना ये बेहद ज़रूरी है। इसीलिए इस दुर्योग से बचने के लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए ये भी हम जानेंगे। ये दुर्योग है vish yog. ये चंद्रमा और शनि के युति से बन रहा है। चंद्रमा और शनि के दृष्टि से भी बनता है, परंतु ये चंद्रमा और शनि के युति से जो बनता है ये और भी ज़्यादा प्रभावी होता है। तो चंद्रमा और शनि की युति 6 तारीख से, क्योंकि शनिदेव इस समय कुंभ राशि में विराजमान हैं और चंद्रमा गोचर वश, क्योंकि चंद्रमा सवा दो दिन में ही अपना राशि परिवर्तन करते हैं, जिसके प्रभाव से ये दुर्योग vish yog बनने जा रहा है। चंद्रमा 6 जुलाई को कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे दोपहर में एक बज के सैंतीस मिनट से, तभी से ये दुर्योग चालू हो जाएगा। हमने श्रृंखला चालू की थी आ, कुछ समय पहले ही योगों के विषय में, अर्थात जो गोचर से योग बनते हैं, जो आपके जन्म कुंडली में योग बनते हैं उन्हें तो आप पंडित जी को दिखाते हैं और वो बता देते हैं और सावधानी भी आप बरतते हैं, उपाय भी करते हैं। परंतु ये जो गोचर के दुर्योग और राजयोग बनते हैं इनका पता हमें नहीं चलता है। इसीलिए बहुत लोगों का मत था सुझाव थे कि आप इनके ऊपर वीडियो बनाइए, तो हमने ये श्रृंखला चालू की है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप सावधानी बरतें। इस समय आपको अपने मानसिक टेंशन से दूर रहना चाहिए, ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहिए कि मानसिक टेंशन बने। और नशे की यदि आपकी आदत है तो इससे दूर रहें, इससे ज़्यादा नुकसान आपको पहुंच सकता है, इससे कोई गंभीर बीमारी इस समय पैदा होने की संभावना रहती है। और जिनको नशा नहीं है या आप स्टार्टिंग में हैं तो आप बच लें, नहीं क्योंकि इस समय और भी ज़्यादा आपकी इच्छाएं होंगी नशा करने की। और जब मनुष्य नशा कर लेता है तो कुछ नशे जैसे दारू, शराब आदि, शनि के प्रभाव से ज़्यादातर लोग दारू शराब वगैरह पीना चालू कर देते हैं, तो इससे बहुत भयंकर परिणाम मिलते हैं। इसलिए ये जो समय है छः से आठ तारीख का, इस समय आपको सावधानी बरतनी है। और उपाय अब हम जान लेते हैं। तो उपाय के रूप में आपको भगवान शिव की जितनी ज़्यादा आराधना हो सके तो करना है। और यदि आपके पास रुद्राक्ष का माला हो तो उसे आप धारण कर सकते हैं, इससे भी आपके मन को शांति मिलेगी और भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होगा। भगवान शिव को जल से अभिषेक करें, भगवान शिव की पूजन करें, इससे ये जो दुर्योग है इससे आप बच सकेंगे। और इस समय तो श्रावण मास भी चल रहा है, तो इसके प्रभाव में अर्थात भगवान शिव की सेवा का और भी ज़्यादा बेहतर मौका आपके लिए प्राप्त है। अब रही बात कि कुछ लोगों का इसमें कमेंट हो सकता है कि आपने बताया नहीं कि किन राशि वालों के लिए क्या प्रभाव होगा, तो लगभग लगभग देखा जाए तो मेष से लेके मीन राशि सभी लोगों के लिए ये क्योंकि दुर्योग है, इसका प्रभाव कोई बहुत अच्छा नहीं मिलने वाला, इसका प्रभाव कहीं ना कहीं समस्याएं हैं, बाधाएं हैं, इसीलिए सभी को सावधानी बरतनी चाहिए। और ये श्रृंखला आपको कैसी लगी और भी इसके बारे में वीडियो बनाया जाए, क्योंकि बहुत सारे गोचर में योग बनते रहते हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।